दोस्तों, आप सभी ये जानना चाहते हैं कि बिहार दरोगा नई भर्ती 2023 एग्ज़ाम कब होगा। और देखिएगा दोस्तों, तो आपके पास अब कुछ ही दिन का समय बचा हुआ है, तो कैसे तैयारी कीजिएगा जिससे आपका कंफर्म रिजल्ट हो जाए, सभी चीज़ों के बारे में चलिए आप सभी देखिए। तो सबसे पहले तो दोस्तों, आप सभी डेट के बारे में जानना चाहते हैं कि आखिर परीक्षा होगी कब, और आप ये बताइए कि आप में से कौन-कौन चाहते हैं कि बीपीएसएससी आयोग को जल्द से जल्द ऑफिशियल वेबसाइट पर नोटिस जारी करना चाहिए। देखिए, जब वेबसाइट पर नोटिस आ जाता है तो इसके बाद कंफर्म हो जाता है कि हाँ, हर हाल में इसी डेट में परीक्षा होगी। इस बार की जो ये वैकेंसी है ना दोस्तों, आप सोच रहे होंगे कि कम पदों पर है, लेकिन फॉर्म जो है ना अच्छा खासा फिलअप हुआ है। जिस तरह से पिछली बार फॉर्म फिलअप हुआ था उसी अनुसार इस बार भी फिलअप हुआ है। और ये जो वैकेंसी आई है ना तीन साल इंतज़ार के बाद, इसलिए आपको हर हाल में अच्छे से तैयारी करना चाहिए। अगर इसमें आपका नहीं भी होता है तो आपके लिए एक बेहतर मौका फिर से तुरंत नेक्स्ट वैकेंसी आ रही है। और ये जो वैकेंसी आएगी ना अच्छे खासे पदों पर, सबसे मेन ये है दोस्तों कि बीपीएसएससी आयोग देखिएगा तो मिशन मोड में है। अभी एक देखिएगा 1275 पदों पर जो भर्ती आई थी उसका फॉर्म का डेट जैसे ही कंप्लीट हुआ, इसके तुरंत बाद फिर से नई भर्ती आ गई और ये 1275 वाला के एग्जाम होगा, फिर तुरंत आप लोगों को नई भर्ती भी देखने को मिलेगी। इसलिए आप सभी जम के तैयारी कीजिए, आपको एक बार नहीं दो दो तीन तीन बार चार चार बार मौका इस बार मिलने वाला है। और अभी देखिएगा दोस्तों तो बीपीएसएससी आयोग की ओर से जैसे ही देखिएगा 5 नवंबर 2023 को फॉर्म का डेट कंप्लीट हुआ, इसके तुरंत बाद देखिएगा तो नोटिस जारी कर दिया गया, जो कि यहाँ पर आप लोगों को बताए भी थे और ये सभी लाखों छात्रों के लिए ज़रूरी था। अगर आप यहाँ पर दोबारा से फोटो सिग्नेचर अपलोड नहीं किए होंगे तो आपका एडमिट कार्ड नहीं आएगा। आयोग की ओर से यहाँ पर मौका दिया गया था, ये सिर्फ था जो सत्ताईस सौ अभ्यर्थियों का इस लिस्ट में नाम था उसी के लिए था। तो अगर आप समय रहते अपलोड कर दिए होंगे तो आपका एडमिट कार्ड आएगा, निश्चिंत होकर के आप सभी तैयारी कीजिए, एग्जाम दीजिए। अब चलिए डेट के बारे में आप सभी देखिए कि आखिर परीक्षा होगी कब, किस डेट में परीक्षा ली जाएगी। अभी आप देखिएगा बीपीएसएससी आयोग का लेटेस्ट एग्जाम वाला हम पैटर्न देखिएगा तो क्या हो रहा है दोस्तों कि यहाँ पर एडमिट कार्ड से संबंधित नोटिस या फिर एग्जाम डेट से संबंधित पहले क्या होता था कि डेढ़ दो महीने कम से कम पहले ज़रूर सूचना वेबसाइट पर दे दी जाती थी। लेकिन अभी जो चौंसठ पोस्ट पर भर्ती आई थी उसमें क्या हुआ था कि डायरेक्ट जो है एडमिट कार्ड से संबंधित ही नोटिस मात्र एग्जाम से उन्नीस दिन पहले दिया गया था। लेकिन छात्र हित में ये कम से कम एक डेढ़ महीने पहले सूचना देना चाहिए तो बेहतर होगा, क्योंकि छात्र उस अनुसार अपना प्रिपरेशन करेंगे फाइनल डेट को समझ के। और हम आप लोगों को देखिएगा तो आज से 40-50 दिन पहले ही बताए थे जब ये वैकेंसी आई थी उसी समय कि आप लोगों की जो परीक्षा सत्रह तारीख को होगी। अब आप ये सोच रहे होंगे कि सत्रह तारीख को परीक्षा होगी या नहीं, फिर डेट बढ़ेगा क्या कुछ, क्योंकि अभी तक वेबसाइट पर नोटिस नहीं आया है। तो अभी देखिएगा बारह सौ पचहत्तर वाले में सबसे जो लेटेस्ट नोटिस है जो कि यहाँ पर फॉर्म फोटो सिग्नेचर से संबंधित था, नौ नवंबर से लेकर के चौदह नवंबर तक मौका दिया गया था कि आप बीपीएसएससी आयोग के वेबसाइट पर दोबारा से फोटो सिग्नेचर अपलोड कीजिए। ये सिर्फ उसी अभ्यर्थियों के लिए था जिसका लिस्ट में नाम था, फोटो सिग्नेचर क्लियर क्वालिटी का अपलोड नहीं किए थे या फिर अपलोड किए ही नहीं थे, वैसे अभ्यर्थियों को मौका दिया गया था।
तो डेट के बारे में देखिएगा दोस्तों तो यहाँ से देख सकते हैं। और यहाँ पर देखिएगा तो क्या ये ऑफिशियल नोटिस है, तो देखिए ये ऑफिशियल नोटिस तो नहीं है लेकिन लेटर है। ये लेटर जो है बीपीएसएससी आयोग यानी बिहार पुलिस अवर सेवा आयोग का है। और यहाँ पर देखिएगा तो बिहार में सभी एग्जाम में ऐसे ही होता है। पहले क्या होता है कि लेटर लिखा जाता है जो कि जिला पदाधिकारी को, फिर वहाँ से कंफर्मेशन होने के बाद वेबसाइट पर नोटिस दी जाती है। अभी लेटेस्ट वाला एग्जाम में चाहे सीएसबीसी वाला हो या फिर बीपीएसएससी, दोनों आयोग का देखिएगा तो लगभग पैटर्न सेम ही रहता है, क्योंकि दोनों पुलिस विभाग से संबंधित एग्जाम है। इसमें भी देखिएगा सीएसबीसी वाले बिहार पुलिस वाले में भी, इसमें भी लगभग बाईस तेईस दिन पहले डायरेक्ट एडमिट कार्ड से संबंधित ही नोटिस दिया गया था, लिखित परीक्षा का कोई नोटिस नहीं आया था। और बीपीएसएससी आयोग वाले में भी वही हुआ था। तो इस बार भी आपको ऐसा ही देखने को मिलेगा। तो यानी जो डेट है सत्रह दिसंबर 2023 वाला डेट, इस डेट को आप कंफर्म मानते हुए बिल्कुल अच्छे से तैयारी कीजिए। अभी आपके पास कुछ ही दिन का समय है। आज से दोस्तों ठीक एक महीने बाद आप लोगों को लिखित परीक्षा यानी कि प्रारंभिक परीक्षा का एग्जाम देना है। अब आप सोच रहे होंगे कि इस एग्जाम में रिजल्ट हो लेना मुश्किल है, तो ऐसा नहीं है दोस्तों। देखिएगा तो पच्चीस हज़ार प्लस कैंडिडेट का रिजल्ट आएगा। इसमें रूल ये है कि वैकेंसी का बीस गुना रिजल्ट दिया जाता है, तो पच्चीस हज़ार का रिजल्ट आएगा तो आप ही में से किसी का रिजल्ट आएगा इस पच्चीस हज़ार में। और जितने पढ़ने वाले स्टूडेंट हैं जो सीरियस रूप से रेगुलर तैयारी करते हैं सभी का आसानी से रिजल्ट आ जाएगा। और एक ज़रूरी सूचना, अभी देखिएगा दोस्तों दिवाली छठ का ऑफर चल रहा है कोर्स पर। अगर आप बेहतरीन तैयारी करना चाहते हैं तो एप्लीकेशन से जुड़ जाइए और बहुत बम्पर छूट चल रहा है तो आप सभी फटाफट ज्वाइन कर लीजिए। इसमें देखिएगा तो आप लोगों को टॉप इकतीस सौ क्वेश्चन देने वाले हैं, जिसमें करेंट अफेयर्स, जीके, साइंस सब कुछ रहने वाला है। और जितने भी वीवीआई टॉपिक है सभी चीज़ें आप लोगों को करवा देंगे, यानी आपकी और बेहतरीन तैयारी हो जाएगी जिससे आपका रिजल्ट हो जाए। करेंट अफेयर्स का टॉप 600 क्वेश्चन मिलेगा जिसको आप याद कर लीजिएगा। तो देखिएगा लगभग करेंट अफेयर्स इस बार बाईस से लेकर के 25 क्वेश्चन तक आएगा। मिनिमम की बात करें तो मिनिमम 20 क्वेश्चन आएगा ही आएगा। ये तो 20 हो गया और ये 25 तक भी जा सकता है। पिछली बार के एग्जाम की बात करें 2019-20 के टाइम में क्या होता था कि 30 से लेकर के 33 क्वेश्चन तक पूछा जाता था। तो अब क्या हुआ है कि इसके जगह पर देखिएगा मैथ रीजनिंग पूछा जाने लगा है, तो करेंट अफेयर्स का वेटेज कम होकर के 20 से 25 तक आ गया है। और रिजल्ट के लिए आपके लिए बहुत ज़्यादा निर्णायक है, क्योंकि यहाँ पर जो भी क्वेश्चन है अगर आप तैयारी करके जाइएगा पूरा का पूरा बना लीजिएगा। तो ये जो नोटिस देखिएगा ना दोस्तों, ये लेटर है बीपीएसएससी आयोग का जो कि 4 अक्टूबर 2023 का है और जिला पदाधिकारी को लिखा गया था। इस लेटर के माध्यम से यही कहा गया था कि 17 दिसंबर को हम परीक्षा लेना चाहते हैं तो सेंटर उपलब्ध करवाने को लेकर। और ये देखिएगा तो कंफर्मेशन सारा कुछ हो गया। यहाँ से आप इस न्यूज़ में देखिए, दरोगा भर्ती परीक्षा में शामिल होंगे बाईस हज़ार अभ्यर्थी। अब आप सोच रहे होंगे सिर्फ बाईस हज़ार का एग्जाम होगा, तो ये जो है ना भागलपुर जिला से संबंधित है, यानी भागलपुर जिला में देखिएगा तो भागलपुर का न्यूज़ है। और ये कब का, आठ नवंबर का ही है, ये पहले भी आप लोगों को बताए थे। अगले माह होने वाली दरोगा भर्ती में जिले में बाईस हज़ार अभ्यर्थियों की शामिल होने की संभावना है। और मालूम हो कि जिले में अवर निरीक्षक रिक्त पदों के लिए 17 दिसंबर को दोनों पाली में लिखित परीक्षा होगी। परीक्षा केंद्र बनाए जाने को लेकर शिक्षा विभाग के स्तर पर तैयारी शुरू कर दी गई है। तो ये तो डेट के बारे में आप जान लिए। यानी दोस्तों 17 दिसंबर वाला जो डेट है ना, ये डेट बढ़ने का बिल्कुल भी चांस नहीं, यानी पूरी संभावना है कि इसी डेट में परीक्षा आप लोगों की प्रारंभिक परीक्षा हो जाएगी। बस आप सभी जम के तैयारी कीजिए। रही बात वेबसाइट पर नोटिस की, तो नोटिस दोस्तों छठ के बाद वेबसाइट पर दे दिया जाएगा और आपको अभी से ही कंफर्म डेट मान के तैयारी करना है। आप लोगों को आज से 40 दिन पहले ही डेट के बारे में बताए थे, डेट बिल्कुल भी नहीं बढ़ेगा, उसी अनुसार परीक्षा होगी। और अगर आप चाहते हैं कि आपकी तैयारी में और चार चांद लग जाए तो आप सभी जाइए फटाफट Success Planet एप्लीकेशन से जुड़ जाइए, जिसमें आप देखिएगा तो बिहार में अब तक जितने भी परीक्षा हुए हैं 100 प्लस परीक्षाओं का क्वेश्चन बैंक, क्वेश्चन बैंक से दोस्तों 30 से 35 क्वेश्चन पूछा जाता है। अभी लेटेस्ट वाला एग्जाम में पूछा गया था, ये आपके लिए रामबाण रहने वाला है। बाकी टॉप 3100 क्वेश्चन मिलेगा, करेंट अफेयर्स, जीके, साइंस, जितने भी भी टॉपिक है सभी चीज़ों की आपकी बेहतरीन तैयारी हो जाएगी, जिससे आपका आसानी से पीटी परीक्षा में रिजल्ट हो जाए। और अभी दिवाली छठ का छूट चल रहा है तो कोर्स आप बहुत ही कम प्राइस पर ज्वाइन कर सकते हैं। जाइए फटाफट आप सभी जुड़ जाइए। तो यहाँ से दोस्तों आपको डेट के बारे में क्लियर सभी चीज़ों के बारे में हो गया। और आप में से कौन-कौन चाहते हैं कि बीपीएसएससी आयोग को जल्द से जल्द ऑफिशियल वेबसाइट पर नोटिस जारी करना चाहिए, कम से कम एक महीने पहले तो कम से कम नोटिस दिया जाना चाहिए।